Welcome to Notopedia. आइए देखते हैं जून 1st वीक के current affairs. सबसे पहले शुरू करते हैं national affairs से। भारत ने लोकसभा इलेक्शंस में 64.2 करोड़ लोगों के वोट के साथ वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। भारत ने 2024 के लोकसभा इलेक्शंस में 31.2 करोड़ वुमेन्स सहित 64.2 करोड़ वोटर्स के वोट के साथ वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। उन्होंने कहा कि दुनिया की बिगेस्ट इलेक्शन प्रोसेस में अड़सठ हजार से अधिक मॉनिटरिंग टीम और 1.5 करोड़ पोलिंग्स एवं सिक्योरिटी स्टाफ शामिल थे। राकेश मोहन जोशी को आईआईएफटी का वाइस चांसलर अपॉइंट किया गया। International commerce and management expert Rakesh Mohan Joshi को मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स द्वारा operated famous business school Indian Institute of Foreign Trade का वाइस चांसलर अपॉइंट किया गया है। इंडिया का फर्स्ट एस्ट्रो टूरिज्म इनिशिएटिव उत्तराखंड द्वारा शुरू किया गया। उत्तराखंड गवर्नमेंट ने 1 और 2 जून 2024 को क्वीन ऑफ हिल्स मसूरी में नक्षत्र सभा नामक भारत का फर्स्ट एस्ट्रो टूरिज्म इनिशिएटिव किया। Inaugural event George Everest peak पर आयोजित किया गया, जो डून वैली और स्नो कवर्ड हिमालय के ब्रेथ टेकिंग व्यूज के लिए फेमस है। प्रियंका जरकिहोली अनरिजर्व्ड सीट से जीतने वाली सबसे कम एज की ट्राइबल वुमन है। कांग्रेस पार्टी के लिए प्रचार कर रही प्रियंका जरकिहोली ने चिकोडी डिस्ट्रिक्ट में भारतीय जनता पार्टी के करंट एमपी अन्ना साहेब जोले को हराया, जो उनके लिए एक इंपॉर्टेंट जीत थी। ये जीत इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि बीजेपी ने मुंबई कर्नाटका रीजन में इसको छोड़कर सभी सीट्स जीती हैं। चलिए अब बढ़ते हैं international affairs की ओर। वर्ल्ड बाइसिकल डे हर साल 3 जून को मनाया जाता है। वर्ल्ड बाइसिकल डे 3 जून को ट्रांसपोर्टेशन के सस्टेनेबल और इको फ्रेंडली मेथड्स जो न केवल हमारे कार्बन फुटप्रिंट को कम करते हैं बल्कि एक हेल्दी लाइफस्टाइल को भी बढ़ावा देते हैं। क्लॉडिया शेनबाउम को मेक्सिको देश की पहली फीमेल प्रेसिडेंट के रूप में चुना गया है। मैक्सिकन इलेक्शन अथॉरिटी द्वारा जारी प्रोविजनल रिजल्ट्स के अकॉर्डिंग क्लॉडिया शेनबाउम को मेक्सिको की पहली फीमेल प्रेसिडेंट के रूप में चुना गया है। रूलिंग पार्टी मोरेना की शेनबाउम को 2 जून 2024 को हुए प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में अपने नियरेस्ट राइवल्स पर बढ़त हासिल हुई। Helen Mary Roberts Pakistan army में माइनॉरिटी कम्युनिटी से फर्स्ट वुमन ब्रिगेडियर बनी। डॉक्टर हेलन मेरी रॉबर्ट्स, एक क्रिश्चियन वुमन, पाकिस्तान के 77 साल के मिलिट्री हिस्ट्री में वन स्टार ऑफिसर के पोस्ट पर प्रमोट होने वाली पहली महिला बनी। उनकी यह पोजीशन मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री में माइनॉरिटी, स्पेशली क्रिश्चियंस के अगेंस्ट अट्रॉसिटीज पर ध्यान देने के साथ आई है। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे हर साल 5 जून को मनाया जाता है। हर साल 5 जून को दुनिया भर में वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया जाता है, जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए अवेयरनेस बढ़ाने, एनकरेज करने के ऑब्जेक्टिव से एक इंपॉर्टेंट ग्लोबल इवेंट्स है। यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम द्वारा ये दिन 1972 में एस्टैब्लिश किया गया।
अब बारी है बैंकिंग एंड फाइनेंस की। इंडिया का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स रिकॉर्ड 651.5 बिलियन डॉलर्स तक पहुंच गया। 31 मई 2024 तक इंडिया के पास अब तक का सबसे बड़ा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व था, जो कुल 651.5 बिलियन डॉलर्स था। ट्रेड, रेमिटेंस और फॉरेन इन्वेस्टमेंट में पॉजिटिव चेंजेस ने भारत के आउटडोर इंडस्ट्री को स्ट्रॉन्ग पोजीशन में लाने में मदद की है। फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए इंडिया का फिस्कल डेफिसिट इंप्रूव होकर जीडीपी का 5.6 प्रतिशत हो गया। फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए इंडिया का फिस्कल डेफिसिट बढ़कर ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का 5.6 प्रतिशत हो गया, जो कि पिछले अनुमान 5.8 प्रतिशत से बेहतर है। इसका रीजन मोर रेवेन्यू जनरेशन और लेस एक्सपेंडिचर है। फिस्कल डेफिसिट 16.53 लाख करोड़ रुपये या जीडीपी का 5.63 प्रतिशत था और 2023-24 में 8.2 प्रतिशत की ग्रोथ हुई। अब बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ, जो कि है science and technology. IIT Dharwad ने एक इनोवेटिव फायर रेस्क्यू ड्रोन को अनवेल किया। आईआईटी धारवाड़ में सुधीर सिद्धपुरेड्डी और अमीर मुल्ला ने फायर रेस्क्यू असिस्ट ड्रोन का डिजाइन और डिस्प्ले किया। ये ड्रोन फायर प्रोटेक्शन में एक सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस है। इसका डेमोन्स्ट्रेशन टू डे DDANFR 2024 training में हुआ, जिसे NMICPS, इंडियन गवर्नमेंट और तिहान फाउंडेशन द्वारा स्पॉन्सर किया गया था। साउथ कोरिया ने ऑफिशियली अपनी स्पेस एजेंसी कासा लॉन्च की। साउथ कोरिया ने कोरिया एरोस्पेस एडमिनिस्ट्रेशन की एस्टैब्लिशमेंट की है, जो एरोस्पेस पॉलिसी और इंडस्ट्री डेवलपमेंट की सुपरविजन करेगी। यह एस्टैब्लिशमेंट जनवरी में नेशनल असेंबली द्वारा पास स्पेशल लॉ से पॉसिबल हुई। रीसेंट रिसर्च में एक नए प्रोटीन की खोज की गई, जिसे नियो कहा जाता है। रीसेंट रिसर्च में नियो नामक एक नए प्रोटीन का पता चला है, जो वायरल इन्फेक्शंस, स्पेशली बैक्टीरियोफेज के अगेंस्ट बैक्टीरियल defense सिस्टम में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Russian astronaut Oleg Kononenko space में 1000 दिन स्पेंड करने वाले फर्स्ट पर्सन बने। रशियन एस्ट्रोनॉट ओलेग कोनोनेंको ने हाल ही में स्पेस में 1000 दिन स्पेंड करने वाले फर्स्ट पर्सन बनकर इतिहास रच दिया। रॉस्कॉस्मोस ने घोषणा की कि कोनोनेंको के इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के सिक्स्थ मिशन के दौरान यह माइलस्टोन अचीव हुआ, जो 15 सितंबर 2023 को शुरू हुआ था। चलिए अब देखते हैं sports सेक्शन। रोहित शर्मा 600 छक्के लगाने वाले वर्ल्ड के पहले क्रिकेटर बने। रोहित शर्मा ने इंटरनेशनल क्रिकेट में 600 छक्के लगाने वाले वर्ल्ड के पहले क्रिकेटर बनकर रिकॉर्ड बुक में अपना नाम एंटर करा लिया। रोहित शर्मा आईसीसी के व्हाइट बॉल टूर्नामेंट में 100 छक्के लगाने वाले पहले इंडियन और वर्ल्ड के दूसरे प्लेयर बन गए।
फुटबॉल प्लेयर सुनील छेत्री ने ऑफिशियली इंटरनेशनल फुटबॉल से रिटायरमेंट लिया। इंडियन फुटबॉल के इन्फ्लुएंशियल प्लेयर सुनील छेत्री ने इंटरनेशनल फुटबॉल से रिटायरमेंट अनाउंस की। उनका लास्ट मैच कुवैत के अगेंस्ट वर्ल्ड कप क्वालिफायर हाल ही में कोलकाता के सॉल्ट लेक स्टेडियम में हुआ। इसके साथ ही उनके 19 साल के ग्रेट करियर का एंड हो गया। अब देखते आज का आखिरी टॉपिक जो है awards and honour. WHO ने बेंगलुरु में निमहांस को हेल्थ प्रमोशन के लिए नेल्सन मंडेला अवार्ड दिया। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बेंगलुरु में National Institute of Mental Health and Neurosciences को 2024 के लिए हेल्थ प्रमोशन के लिए नेल्सन मंडेला अवार्ड प्रदान किया। निमहांस भारत की मेजर मेंटल हेल्थ फैसिलिटी के रूप में रिकॉग्नाइज है। यह मेजर अवार्ड जीनीवा में 77th वर्ल्ड हेल्थ असेंबली में प्रदान किया गया। नोटोपीडिया के न्यूज़ सेक्शन में आपको सारी current affairs न्यूज़ मिल जाएगी। इन current affairs की न्यूज़ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। नोटोपीडिया को आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके गूगल न्यूज़ पर फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और ऐसे current affairs को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और Subscribe करें।